परिचय और समोसे जैसे जंक फूड को ना खाने के लिए कहती है और उसे सलाह देती है कि वह एक ऐसा संतुलित भोजन खाना शुरू करे जिसमें प्रोटीन, विटामिन और खनिज हों। इस पार्ट में आप अलग-अलग प्रकार के आहारों और उनके महत्व के बारे में आओ सीखें आदतों की सूची बनाना भोजन हम कई तरह का भोजन करते हैं भोजन में कई पोशक्तत वो होते हैं जैसे की कार्बोहाइडरेट, फैट यानि वसा, प्रोटीन, विटामिन और मिनरल यानि खनिज इनसान के शरीर को तीन तरह का भोजन चाहिए ये हैं उर्जा देने वाला भोजन शरीर का निर्मान करने वाला भोजन और स्वास्थवर्धक भोजन उर्जा देने वाला भोजन उर्जा देने वाला भोजन हमें काम करने की उर्जा देता है उर्जा देने वाले भोजन में कार्बोहाइडरेट और फैट यानि वसा होती है चावल, गेहू, आलू, तेल और मखन उर्जा देने वाले भोजन के उधारण है चावल, गेहू और आलू में कार्बोहाइडरे तेल और मक्षन में वसा होती है। दूद, अंडे, मास, पनीर और चना शरीर के निर्मान करने वाले भोजन के उदारण है। स्वास्थिवर्धक भोजन खाने की जिन चीजों में विटमिन और खनिजों की मात्रा अधिक होती है। वे हमें बीमारियों से बचाते हैं। इसी लिए इन्हें स्वास्थिवर्धक भोजन कहा जाता है। पालक और पत्ता गोभी जैसी हरी पत्तेदार सबजियों, गाजरों और फलों में धेर से विटमिन और खनिज होते हैं। सबजियां हमें अपना भोजन पौधों से मिलता है। पौधों के विभिन हिस्सों को सबजियों के तौर पर खाया जाता है। हम किसी पौधे के विभिन हिस्सों को सबजियों के तौर पर खाते हैं। पौधों के विभिन हिस्सों में जड़े, तना, पत्तियां और बीज शामिल हैं, गाजर, चुकंदर और मूली जड़े होती हैं, आलू, प्याज और लहसुन तने होते हैं, पालक और बंद गोभी पत्तियां होती हैं, मटर और बीन्स बीज होते हैं. पौधों के लिए आहार और बीजों में जमा रहता है. जानवरों के लिए भोजन आईए अब जाने की जानवर क्या खाते हैं? कुछ जानवर घास, पत्तियां और पौधे खाते हैं, इन्हें शाकाहारी कहा जाता है. शाकाहारी जानवरों में गाए और हिरन जैसे जीव शामिल हैं. कुछ जानवर दूसरे जानवरों को खाते हैं, उन्हें मासाहारी कहा जाता है. मासाहारी जीवों में शेर और बाग जैसे जानवर शामिल हैं. कुछ जानवर पेड़ पौधों और दूसरे जानवरों दोनों को खाते हैं, उन्हें सर्वभक्षी कहा जाता है. ऐसे जानवरों में भालू और कुट्टे आदी शामिल है पौधों से मिलने वाले फल, सबजियां और दूध उतपाद शाकाहारी भोजन होते हैं जो लोग इन्हें खाते हैं उन्हें शाकाहारी कहा जाता है मास, अंडे और मचलियों जैसे जानवरों से मिलने वाले उतपादों को मासाहारी भोजन कहा जाता है उन्हें खाने वाले लोगों को मासाहारी कहा जाता है खान पान संबंधी अच्छी आदतें खान पान संबंधी अच्छी आदतों को अपना कर हम फिट और स्वस्थ बने रहते हैं आओ, खान पान संबंधी कुछ अच्छी आदतों के बारे में जाने खाना खाने से पहले और बाद में हमेशा अपने हाथ साबुन और पानी से धोए फलों और सबजियों को खाने से पहले धोएं जंक फूट से बचें हमने क्या चर्चा की? भोजन में कार्वोहाइडरेट, फैट, प्रोटीन, विटमिन और खनिज जैसे पोशकतत्व होते हैं उर्जा देने वाले भोजन में कार्वोहाइडरेट और फैट की काफी मातरा होती है शरीर का निर्मान करने वाले भोजन में प्रोटीन अधिक होता है सेहत मंद भोजन में खनिजों और विटमिन भरपूर मातरा में होता है पौधे अपना भोजन पत्तियों में बनाते हैं जो लोग सबजियां, फल और डेरी उत्पाद खाते हैं, उन्हें शाकाहारी कहा जाता है जो लोग मास, अंडे और मचलियां खाते हैं, उन्हें मासाहारी कहा जाता है Fit और स्वस्त बने रहने के लिए हमें खान-पान की अच्छी आदतें अपनानी चाहिए